Hello friends, railway group D के द्वारा पूछे गए फिजिक्स के वे थ्योरी और न्यूमेरिकल प्रश्न जो रेलवे ने 2018 में सबसे अधिक बार रिपीट किए हैं, उन प्रश्नों की एक श्रृंखला को लेकर फिर से हम एक बार आपके सामने आ चुके हैं और आज भी हम देखेंगे उन इंपॉर्टेंट थ्योरी और न्यूमेरिकल प्रश्नों को जो एग्जामिनेशन में बार बार पूछे जाते हैं। चलिए शुरू करते हैं अपने पहले प्रश्न से। अपना पहला प्रश्न है कि टू आइडेंटिकल रेसिस्टर, देखो यहाँ पे साफ तौर पे लिखा है two identical resistor of twenty ohm, तो 20 ओम के दो आइडेंटिकल रेसिस्टर हैं। हिंदी में भी पढ़ देते हैं, 20 ओम के तीन प्रतिरोधक। देखो यहाँ पे गलती लिख दिया और इसलिए रेलवे कहता भी है कि हिंदी पे कम और इंग्लिश में ज़्यादा विश्वास करो। बेसिकली हिंदी में देखो इन्होंने तीन कर दिया और हिंदी में यहाँ पर, इंग्लिश में इन्होंने यहाँ पर दो लिखा है। यह रेलवे का ही उठाया हुआ प्रश्न है, मैंने रेलवे से ही कॉपी किया। आप देखो वहाँ पर ऐसी गलती होती है। खैर कोई नहीं, अपने सवाल पर आते हैं। Two identical resistor of 20 ohm each are connected in parallel, मतलब दो 20 ओम के प्रतिरोधक है जिनको समानांतर में लगाया गया। तो अगर आप देखो तो इसका फिगर कुछ इस प्रकार से बनेगा, कुछ इस प्रकार से इसका फिगर बना है, दोनों 20-20 ओम के हैं। और आपको पता है, मैंने आपको पिछले वीडियो में बताया है, और अगर आपने नहीं पढ़ा है तो आप हमारे पिछले फिजिक्स के वीडियो को देखो, इसमें मैंने आपको बताया है कि जब पैरेलल हो तो आप one by R is equal to लिखोगे वन बाई आर वन, मतलब बीस by one by R one plus बीस। तो ओवरऑल कैलकुलेशन किया तो 20 का एलसीएम 20 हो जाएगा और ऊपर में हो जाएगा 2, 2 से 20 कटेगा तो हो जाएगा 1/10, तो आर अपना निकल जाएगा 10। अभी क्या बोल रहा है कि फिर इसे एक समायोजन को 10 ओम के प्रतिरोध में श्रेणी क्रम में जोड़ा जाता है, द इक्विवेलेंट रेसिस्टेंस क्या होगा। तो चलो देखते हैं क्या होगा जब करेंगे। तो एक तो आर हमारा 10 निकल गया है और श्रेणी क्रम में जब जोड़ेंगे तो श्रेणी क्रम का फॉर्मूला होता है R is equal to R one plus R two, मतलब कि 10 प्लस 10 जब आप करोगे तो जोड़कर ये हो जाएगा 20 और अपना सही जवाब है 20 ओम। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अपना अगला प्रश्न कह रहा है कि एक सर्किट में एक बिंदु से दूसरे बिंदु पर जाने पर यदि दो बिंदुओं के मध्य का विभवांतर 5 वोल्ट है तो बताइए कि कितना कार्य उसने किया है। देखो कितना अच्छा क्वेश्चन है कि चार्ज ऑफ 2 कूलम, तो 2 कूलम का चार्ज है, चार्ज कितना दे दिया है, 2 कूलम दे दिया है। कितने वोल्ट के सर्किट से पास कर रहा है, तो 5 वोल्ट के सर्किट से पास कर रहा है। आपको बताना है टोटल वर्क कितना होगा। तो देखो वर्क का तो फॉर्मूला ही होता है चार्ज इंटू विभवांतर, आवेश गुना विभवांतर। तो आवेश 2 कूलम है और विभवांतर 5 है, जब गुना भाग करेंगे तो कितना आ जाएगा 10, और 10 किस में आएगा, वर्क है तो जूल में आएगा, तो इसका सही जवाब हो जाएगा 10 जूल। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अपना अगला प्रश्न है कि अत्यधिक प्रतिरोध वाले चालक को क्या कहा जाता है, मतलब जिसमें प्रतिरोध बहुत ज़्यादा हो उसको क्या कहा जाता है, तो बेसिकली उसे रजिस्टर कहा जाता है जिसमें बहुत अधिक प्रतिरोध होता है। अपना अगला प्रश्न क्या कह रहा है, अपना अगला प्रश्न है कि what is the upward force exerted by water called. तो पानी जो किसी वस्तु को ऊपर उछाल के रखता है, ऊपर तैराते रहता है अपने ऊपर, उसको क्या बोलते हैं, तो that force is called buoyant force या उत्प्लावक बल, उसे क्या बोलते हैं, उत्प्लावक बल बोलते हैं।
अपना अगला प्रश्न कह रहा है कि स्रोत प्रतिरोध आर प्रतिरोधक में एक करंट I बनाए रखता है, यदि प्रतिरोधक में विभवांतर भी है और समय टी है तो व्यय कहेगी विद्युत ऊर्जा किसके द्वारा दर्शाई की गई। तो ध्यान रखना है कि विद्युत ऊर्जा इलेक्ट्रिकल एनर्जी जो होगा बेसिकली उसको आप किसके द्वारा ज्वाइन करते हो, वी आई टी. भी का मतलब जहाँ पर क्या होता है, भी का मतलब होता है पोटेंशियल डिफरेंस, विभवांतर होता है, आई का मतलब इलेक्ट्रिक करंट और टी का मतलब टाइम, मतलब कितना करंट कितने समय के लिए और कितना विभवांतर से आ रहा है वही आपका बन जाता है विद्युत ऊर्जा। और इसका देखो रेलवे ने सही जवाब दिया है वी आई टी. बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। उससे पहले हम आपके बता दें कि अनअकैडमी लेकर आया है आप लोगों के लिए भारत के टॉप एजुकेटर्स से टॉप बैचेस में पढ़ने का एक सुनहरा मौका जो 1 मार्च 2021 से शुरू हो रहा है। अगर आप इन टीचर से पढ़ते हो जो भारत के बेस्ट एजुकेटर हैं तो आपको मिलता है रेलवे ग्रुप डी में सक्सेस पाने का एक गुरु मंत्र, और वैसा गुरु मंत्र जिसे सबको तलाश है क्योंकि अभी रोजगार एक बहुत ही बड़ी समस्या है। तो आज ही जुड़े अनअकैडमी से, और अनअकैडमी से जुड़ने से पहले आप इस ऐप को डाउनलोड करें। डाउनलोड करने का तरीका यह होगा कि आप हमारे यूट्यूब के डिस्क्रिप्शन में जाएं, वहां आपको Unacademy ऐप डाउनलोड करने का लिंक मिल जाएगा। आप वहां से अनअकैडमी को डाउनलोड करें और जब डाउनलोड करें तो वहां पर हमारा एक जो डिस्काउंट कोड है AS2020, देखो मैं अंडरलाइन कर रहा हूँ AS2020, इसे ज़रूर डालें। इसे डालने से आपको मिलता है 10% तक का डिस्काउंट। बढ़ते हैं अगले प्रश्न पर। अपना अगला प्रश्न है कि what does the symbol R in electricity stand for. तो इलेक्ट्रिसिटी में आर का मतलब होता है रेसिस्टेंस, प्रतिरोध। कई बार रेलवे ने पूछा है इसलिए हमने इन प्रश्नों को ले लिया है। अगला सवाल यह है, अगला सवाल और भी इंपॉर्टेंट है कि what is the range of frequency of sound waves audible to human beings. तो ध्यान रखना है कि 16 हर्ट्ज से 20 हर्ट्ज तक के तो आवाज़ को मनुष्य सुन सकता है, लेकिन 16 हर्ट्ज से नीचे के आवाज़ को मनुष्य नहीं सुन सकता है, इस बात को ध्यान रखना है। तो ऑडिबल रेंज कितने हो जाएंगे, 16 से बीस, बीस हज़ार हर्ट्ज के बीच में होंगे, 16 हर्ट्ज से 20,000 हर्ट्ज। देखो यहाँ पे इन्होंने 20 के लिखा है बेसिकली, तो इसको 20,000 हर्ट्ज आप समझो। तो 16 हर्ट्ज से 20,000 हर्ट्ज तक के साउंड को हम लोग सुन सकते हैं। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है। बढ़ते हैं अगले प्रश्न पर। अपना अगला प्रश्न कह रहा है कि which of the following has the same unit as energy. जो यूनिट एनर्जी की होती है, देखो तो एनर्जी की एक यूनिट होती है जूल और वर्क की भी एक एनर्जी होती यूनिट होती है जूल। तो इस प्रश्न का सही जवाब है जूल, क्योंकि वर्क, क्योंकि वर्क और एनर्जी दोनों की जो यूनिट होती है वो जूल होती है। बढ़ते हैं अगले प्रश्न पर। अपना अगला प्रश्न एक न्यूमेरिकल प्रॉब्लम है। इसमें क्या बोल रहा है कि अब 5 K G object is raised through a height of 4 metre, मतलब कि 5 किलो का कोई ऑब्जेक्ट है जिसको उठाकर कितना मीटर ऊपर लाया गया है, तो चार मीटर की ऊंचाई पर लाया गया और अब ये यहाँ पर पहुँच चुका है। तो देखो जब भी कोई चीज़ ऊपर में जाएगा ना तो उस पर लगने वाली जो एनर्जी होगी वे बेसिकली माइनस होती है, जो फोर्स लग रही है वो माइनस में होगी, ठीक है। तो इसमें आपसे क्या पूछा जा रहा है कि आप हमें ये बताओ कि वर्क कितना हुआ। तो बहुत आसान है, वर्क अगर निकालना होगा, अगर ऊपर गया है ऑब्जेक्ट ऊपर की ओर गया है तो ये हो जाएगा माइनस एम जी एच। तो एम कितना दिया हुआ है, तो आप देख रहे हो पाँच किलो, जी ग्रेविटेशन दस मान लेते हैं, और हाइट कितना दिया हुआ है तो चार मीटर दिया हुआ है। ओवरऑल कैलकुलेशन करेंगे तो पाँच चौका बीस और बीस गुना दस हो जाएगा दो सौ जूल, मतलब कितना वर्क लग रहा है तो दो सौ जूल की एनर्जी यहाँ पर लग रही है। बेसिकली ऊपर जा रहा है ना तो ये माइनस दो सौ जूल की एनर्जी लग रही है। आप देखो मैंने यहाँ भी माइनस दिया है तो माइनस दो सौ जूल की एनर्जी लग रही है। बहुत इंपॉर्टेंट है, देखो कैसे बच्चों को ये फंसा देता है, माइनस है तो माइनस दो सौ जूल की एनर्जी लग रही है, ध्यान रखना है। इस प्रकार के प्रश्न बार बार पूछे जाते हैं। अगला प्रश्न क्या बोल रहा है, अगला प्रश्न भी यही बोल रहा है कि अंठानवे सौ जूल है, मतलब यहाँ पे भी वर्क दे दिया है कि nine eight zero zero joule है, और बोल रहा है कि 80 किलो वजन है। आप ये बताओ कि हाइट कितना, भी तुरंत मैंने आपको बताया कि W is equal to क्या होता है, एम जी एच होता है, ठीक है। तो m कितना यहाँ पर दे दिया है, वो आपको 80 किलो दे दिया है। ग्रेविटेशन तो आपको मालूम है कि 10 लो या 9.8 लो, 10 ही ले लेते हैं। आपसे h पूछ रहा हूँ और W यहाँ पर दिया हुआ है 9800। देखो 9800 बता रहा है कि यहाँ पे ग्रेविटेशन हमको 9.8 लेने के लिए कहा जा रहा है, तो 9.8 से तो नाइन, नाइन एट जीरो जीरो एक हज़ार बार में चला गया, तो एक हज़ार बराबर अस्सी गुना कितना हो जाएगा एच, और जीरो से जीरो गया और आठ से एक सौ जाएगा साढ़े बारह बार में, तो एच अपना कितना निकल गया साढ़े बारह मीटर। देखो यही है अपने इस प्रश्न का सही उत्तर। अभी आगे बढ़े उससे पहले हम आपको बता देना चाहते हैं कि हमारी टीम ने एक Brahmastra plus sure shot success book बनाया है, जिसमें हम लोगों ने RRB Group D के द्वारा और NTPC के द्वारा पूछे गए उन सभी प्रश्नों को एक जगह पे संकलित किए हैं जो बार-बार इन बोर्ड ने बार-बार पूछा है। तो आप इस किताब को परचेज करें, इसका लिंक हमने अपने यूट्यूब के डिस्क्रिप्शन में दिया है। और अगर आप इस किताब की खासियत जानना चाहते हो कि किस प्रकार के क्वेश्चन इससे पूछे जा रहे हैं, या अगर आप इससे प्रूफ देखना चाहते हो कैसे कैसे प्रश्न इस किताब से पूछे गए, और हमने प्रूफ किया है अपने टेलीग्राम चैनल पर कि कितने सारे प्रश्न इस पुस्तक से पूछे जा रहे हैं, तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल से भी जुड़ सकते हैं। यूट्यूब के डिस्क्रिप्शन में हमने उसका भी लिंक दे दिया है। चलिए तो आज के लिए बस इतना ही, इंतजार करते हैं अपने अगले सीरीज का। उससे पहले आप लोगों से एक रिक्वेस्ट भी है कि आप इस वीडियो को जब देखें तो इन प्रश्नों को दो बार कम से कम करें और हमें फाइनली कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि आपको आ रहे हैं कितने मार्क्स। आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।